शाहीन बाग में प्रोटेस्ट तो चल रहा है लेकिन उसमें सिर्फ पांच लोगों को धरने पर बैठने की इजाज़त मिली है जूता चपल अलग रखा गया है जरूरी सुरक्षा के उपाय किये गये हैं महिलाओं को हमजद सूट पहनाने को कहा गया हमजद सूट से बॉड़ी पूरी तरह धकी हुई होती है प्रोटेस्ट में पांच लोगों को बैठने की इजाज़त है जिसमें दाधी और नानी शामिल है वहीं शाहीन बाग धरने से थोड़ी दूर लगे पुलिस बैरिकेट पर किसी ने कोई केमिकल जैसी चीज फेकी जिसमें किसी के घायल होने की ख़बर नहीं है 22 मर्च को कोरोना को देखते हुए प्रधान मंतरी नरेंद्र मोधी ने जनता करफियू का एलान के और ऐसे में दिल्ली की तमाम सड़के पूरी तरीके से सुंसान है लेकिन शाहीन बाग इलाके में पांच महिलाएं अभी भी धरने पर बैठी हुए पांच महिलाओं को इस प्रोटेस्ट में शामिल होने की इजासत दी गई है इसके लावा खास एहतियात भी बरते जा रहे हैं जो चपले हैं उनको बाहर रखी गई है और इसके लावा किसी भी सामान ये प्रोटेस्टर को अंदर घुसने की इजासत नहीं है बाकाइदा वहां पर सेनिटाइजर का इस्तमाल किया जा रहा है और आपको बताना चाहेंगे कि जिस दोरान ये प्रोटेस्ट चल जा था तभी एक बाइकर यहां पर आया शाहिन बाक के प्रोटेस्ट के ठीक बाहर यहां पर बैरिकेट पर और एक केमिकल जैसी चीज बॉ बाइकर था वो आया और उसके बाद उसने यहां पर केमिकल फेका था पुलिस उस वक्त यहां पर इस गेट पर मौजूद नहीं थी लेकिन पास में पुलिस थी फॉरन आई और उस आख को फिलाल बुजाय गया है इसके बाद ये भी बता जा रहा है कि जामिया इलाके में बाइकर गया और वहां पर भी उसने केमिकल जैसी कुछ चीज़ फेकिया फिलाल पुलिस इस चीज़ की इन्वेस्टिगेशन कर रही है एक CCTV फुटेज भी पुलिस को मिला है जिसमें संदिग्ध बाइकर नजर आ रहा है तमाम पहलूँ पर जाच की जारी कि आखिर वो बा जूद है उनको हजमत पहनाए गया सूट जो ये सूट पूरा बॉडी कवर करता ताकि किसी भी तरीके का जो वाइरस है इस पर असर ना करे फिलाल जो जनता करफी हुए इसको ध्यान में रखते हुए सिर्फ पांच महिला ही शाहीन बाग प्रोटेस्ट में बैठी हुई है इससे पहले कल इंडिया इसलामिक सेंटर में शाहीन बाग के प्रदर्शन कारियों की पुलिस से मीटिंग भी हुई थी जहां प्रदर्शन कारियों के बीच जगड़ा भी हुआ था